मॉर्निंग बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य का पाठ छः, नाव बनाओ नाव बनाओ, यह एक कविता है, इसको पढ़ेंगे। और इस कविता के जो कवि हैं, कौन है? हरे कृष्ण दास गुप्त जी हैं, ठीक है। अब पहले हम कविता को पढ़ते हैं, फिर हम इसका सरलार्थ समझेंगे, है ना। पहले नाव बनाओ नाव बनाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, वह देखो पानी आया है, घिर घिर कर बादल छाया है, सात समुंदर भर लाया है, तुम रस का सागर भर लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। पानी सचमुच खूब पड़ेगा, लंबी चौड़ी गली भरेगा, लाकर घर में नदी धरेगा, ऐसे में तुम भी लहराओ, भैया मेरे जल्दी आओ। गुल्लक भारी अपनी खोलो, हल्की मेरी नहीं टटोलो, पैसे नए नए ही रोलो। फिर बाजार लपक तुम लाओ, मे भैया मेरे जल्दी आओ। ले आओ कागज़ चमकीला, लाल हरा या नीला पीला, रंग बिरंगा खूब रंगीला, कैंची चुटकी हाथ चलाओ, मैं भैया मेरे जल्दी आओ। छप छप कर कूड़े से अड़ती, बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती, सबकी आँखों चढ़ती गड़ती, नाव तेरा मुझको हरसाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। क्या कहते मेरे बस का, क्यों तब फिर यह किसके बस का, खोट आ, सभी है बस आलस का, आलस छोड़ो सब कर पाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। अब हम इस कविता का सरलार्थ पढ़ेंगे, है ना। एक छोटा बच्चा अपने बड़े भैया से कह रहा है, है ना। ये कब कौन से मौसम में? बरसात का मौसम होगा, क्योंकि बरसात के मौसम में काफ़ी बारिश आती है ना। तो उसमें बोला उसने क्या बनाओ, नाव बनाओ नाव बनाओ। उसने अपने भैया को बोला भैया जल्दी से आ जाओ और एक नाव बनाओ। कैसी नाव बनाओ? कागज़ की नाव बनाते हैं ना बच्चे, वही नाव बनाने के लिए उसने, है ना, अपने भैया को कहा कि आप जल्दी से आओ और एक नाव बनाओ। वह देखो पानी आया है, घिर घिर कर बादल छाया है, सात समुंदर भर लाया है। उसने क्या कहा कि देखो बहुत तेज़ बारिश हो रही है, घिर घिर के चारों तरफ से बादल घिर के आ गए हैं, ऐसे लगते हैं मानो सात समुंदर, जितने सात जो समुद्र है उसके आ, सारा पानी वो अपने बादलों में भरकर लेकर आया है, है ना। तुम रस का सागर भर लाओ भैया मेरे जल्दी आओ, और तुम भी जल्दी से आकर उल्लास के साथ मेरे साथ आकर जल्दी से आ, क्या है आओ और नाव बनाकर मेरे साथ खेलो। पानी सचमुच खूब पड़ेगा, लंबी चौड़ी गली भरेगा, लाकर घर में नदी धरेगा। और उसने कहा मुझे लगता है कि सचमुच में बहुत ज़्यादा बारिश होगी, है ना, और हमारी जो गली है, जो सड़क है, वो क्या है बहुत अच्छी तरह से मतलब पानी से लबालब भर जाएगी, है ना। और ऐसा लगता है कि मतलब उस नदी से घर में भी उसमें ऐसा लगता है घर के अंदर भी बाढ़ आ जाएगी, मतलब पानी का बहाव आ जाएगा, है ना।
ऐसे में तुम भी लहराओ भैया मेरे जल्दी, और अब आप भी जल्दी से आओ मेरे साथ और हम नाव बनाकर वहाँ पर खेलेंगे और आप जल्दी से मेरे साथ आ जाओ। भरी गुल सॉरी गुल्लक भारी अपनी खोलो, हल्की मेरी नहीं टटोलो, पैसे नए नए ही रोलो। उसने कहा कि आप जल्दी से आओ और अपनी गुल्लक, जो आपकी गुल्लक में बहुत भारी गुल्लक मीन्स बहुत सारे आपकी गुल्लक में जो पैसे हैं उनको देखो, और मेरी गुल्लक हल्की है, मेरी मतलब मेरे पास कम पैसे हैं, है ना, आप मेरी गुल्लक को मत देखो और अपनी गुल्लक जो है उसको खोलो और उसमें से जितने पैसे उनको लेकर आओ। फिर बाज़ार लपक कर तुम लाओ, है ना, और फिर मेरे भैया मेरे जल्दी आओ, फिर उस, उस पैसों को लेकर आप कहाँ जाओ, जल्दी से बाज़ार चले जाओ और वहाँ से क्या लेके जल्दी और जल्दी मेरे भैया मेरे जल्दी से आओ और तुम जल्दी से कहाँ जाओ, बाज़ार चले जाओ। ले आओ कागज़ चमकीला, क्या जल लेने जाना है बाज़ार में, है ना, कागज़ चमकीला सा कागज़ लेके आओ, चाहे वो लाल हो, हरा या नीला पीला, कोई से भी रंग का हो, लाल हरा नीला पीला, रंग बिरंगा खूब रंगीला, मतलब खूब रंगीला सा रंग बिरंगे रंग का कागज़ लेकर आप बाज़ार से लेकर आओ, जिससे हम क्या बनाएंगे, नाव बनाएंगे, है ना। कैंची चुटकी हाथ चलाओ भैया मेरे जल्दी आओ, और जल्दी से कैंची भी लेके आओ, कैंची होती है ना जो कागज़ काटते हैं जिससे, है ना, तो उसने कहा कि वो लेके आओ, चुटकी मीन्स हाथ से मरोड़ के बनाते हैं ना हम कागज़ को, है ना, हाथों से मोड़ के, उसने कहा उसी तरह से आप हाथ से जल्दी जल्दी चलाकर मेरे लिए एक अच्छी सी नाव बना दो, है ना। छप छप कर कूड़े से अड़ती, बूंदों लहरों से लड़ती बढ़ती, सबकी आंखों चढ़ती करती है ना। और फिर क्या करती है, जब वो पानी में उसको छोड़ेंगे तो वो क्या करती है, जब पानी में लहराती हुई जाती है और जहाँ पर कूड़ा होता है वहाँ पर वो रुक जाती है, फिर बूंदों की लहरों के साथ वो लड़ती हुई मतलब आगे बढ़ती जाती है और सब उसको आंखों से चढ़ती करती मतलब लोग उसको बड़े ध्यान से देखते रहते हैं कि कैसे ये चल रही है। नाव तैराकर मुझको हर्षा, और आप अच्छी तरह से नाव को बनाकर उसको तैराकर मुझे बहुत खुशी या आनंद महसूस करा दो, है ना। और भैया मेरे जल्दी आओ, और आप जल्दी से आकर नाव बनाकर मुझे हर्षा दो, मुझे खुशी प्रदान करो, है ना। क्या कहते हैं मेरे, क्या कहते मेरे क्या बस का, तो उसके भाई क्या कहता है, फिर जवाब देता है, क्या कह रहे हो, है ना, इस क्या नाव बनाना मेरे बस की बात है। तो उसने बोला, छोटे भाई ने क्या बोला, क्यों तब भी फिर यह किसके बस का, तो फिर उसने क्यों ये मेरे बस की, तुम्हारे बस का नहीं है तो फिर किसके बस का है ये नाव बनाना। खोट सभी है बस आलस का। उसने कहा हाँ आप बहाने बना रहे हो, है ना, मुझे पता है कि आपको आलस आ रहा है, आलस कर रहे हो, इसलिए आप बहाना बना रहे हो कि आपको नाव बनानी नहीं आती है। आलस छोड़ो सब कर पाओ, यदि आप आलस को छोड़ दोगे, है ना, तो आपको मुझे पता है कि आप नाव बना पाओगे, लेकिन आपको उसको नाव बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आलस को छोड़ना पड़ेगा। भैया मेरे जल्दी आओ, और आप जल्दी से आकर मेरी नाव बना दो।
अब आपके इसमें प्रश्न उत्तर है, क्या कहते हैं मे, मेरे बस का, है ना? तो उसके भैया ने क्या, भैया ने क्या बहाना किया और क्यों, है ना? उसके भैया ने क्या बहाना करा, मैंने अभी बताया था ना आपको। तो उसके भैया ने बहाना किया कि मुझको नाव बनानी नहीं आती है, है ना? और क्यों बनाया? क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा आलस आ रहा था, आलस्य आ रहा था, इसलिए उन्होंने बहाना बनाया कि वो नाव बनानी उनको नहीं आती है, है ना? बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती, कौन बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है? कौन बढ़ रही थी बताओ? नाव, है ना? पढ़ा था ना अभी हमने, नाव बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है, है ना? गुल्लक भारी अपनी खोलो, तो किसकी गुल्लक भारी है और किसकी हल्की है, है ना? किसकी भारी थी बताओ? बड़े भैया की गुल्लक में ज़्यादा पैसे थे और किसकी हल्की थी? छोटे भाई की गुल्लक हल्की थी, उसमें कम पैसे थे, है ना? है ना? अब इसमें आपका नाव की कहानी दिया है। एक बार फिर से कविता को आपको पढ़ना है। इस कविता में नाव बनाने और पानी में सफ़र करने की कहानी छपी है। मतलब कहाँ से कैसे, मान लो तुम ही नाव हो, मान लो आप अपना को नाव समझो और आप अपनी कहानी सबको सुनाओ। तो इसमें शुरुआत हम कर देते हैं। उसने लिखा है यहाँ पर, मैं एक नाव हूँ, मैं कागज़ से बनी हूँ, मुझे एक लड़के ने बनाया, उसका नाम तो मुझे नहीं पता, पर उसने मुझे बड़े प्यार से बनाया और बारिश के पानी में, मतलब जो बारिश की जो गली में जो बारिश चल रही थी, है ना, उस गली में मुझको उसने तैरने के लिए छोड़ दिया। मैं तैरती हुई इधर से उधर कूड़े से टकराती हुई इधर से उधर टकराती हुई चलती रही और जिससे बच्चे को बहुत, लड़के को बहुत आनंद या खुशी प्राप्त हो रही थी। और मैं अंत में चलते चलते, है ना, एक झाड़ी में जाकर अटक गई। और झाड़ी में अटकने के कारण क्या हुआ, उसमें बारिश की काफ़ी तेज़ बूंदें पड़ती रही और जिससे मैं धीरे धीरे गल कर ख़त्म हो गई। अब मैं थोड़ी देर में अपने आप को पूरा मतलब मैं गल कर समाप्त हो जाऊंगी, है ना। ये आपके, आप इस तरह से इस कहानी को पूरा करेंगे, ठीक है। आ, फिर आपका इसमें आह बारिश, तुमने बरसात पर पहले कभी कोई कविता या लोकगीत सुना होगा, उसे नीचे दी गई जगह पर लिखो, है ना। आपको कोई कविता या पोएम आपको आती है, है ना, जो बारिश पे हो, उसको आप यहाँ पर लिखना, ठीक है। धन्यवाद।